Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब लोग ठीक होंगे, सेफ होंगे। सो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ meesho chikankari kurti और kurta set का रिव्यू शेयर करने वाली हूँ। सो, देखते हैं इनकी क्वालिटी कैसी है या अच्छी है या नहीं, हम परचेस कर सकते हैं या नहीं, वो सब कुछ मैं आगे चल के आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो वीडियो को स्किप किए बिना पूरा वीडियो ज़रूर देखिए, जिससे कोई भी इंफॉर्मेशन आपसे मिस ना हो। और फ्रेंड्स, ये जो मैंने कुर्ता पहना है ये मैंने meesho से ही परचेस किया है। myntra और meesho ऐसा हाउल मैंने इस कुर्ते का अपने चैनल पे अपलोड किया है। अगर अब तक आपने वो हाउल वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, जाके ज़रूर से ज़रूर चेकआउट कर लीजिए। और फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए, जिससे मुझे मोटिवेशन मिलती है और ऐसे ही नए वीडियो मैं आपके लिए लेकर आती हूँ। So without wasting our time let get started. So friends, सबसे पहले तो हम इसके कुर्ता से शुरुआत करते हैं। ये है इसका कुर्ता, सॉरी मैंने इसे सीधा करके नहीं रखा था। सो फ्रेंड्स, ये है इसका कुर्ता। इसे मैंने स्काई ब्लू कलर में परचेज़ किया है। थ्री फोर्थ इसकी स्लीव्स है और स्लीव्स पे भी इस तरह का चिकनकारी वर्क दिया है। काफ़ी अच्छा वर्क है और आप देख सकते हैं ये जॉर्जेट, प्योर जॉर्जेट मटेरियल में इस कुर्ती को बनाया है। देख सकते हैं आप, पूरी ही कुर्ती इसी तरह से ट्रांसपेरेंट है और इस तरह का पान टाइप इसका नेक है और यहाँ पे नेक पे इस तरह का इन्होंने वर्क बनाया है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा और हैंड वर्क बनाया है इन्होंने फ्रेंड्स, देख सकते हैं आप। इस तरफ भी स्लीव्स पे सेम ही वर्क दिया है। नीचे दिखाती हूँ मैं आपको, देखिए पूरी ही कुर्ती पे इसी तरह का इन्होंने हैंड वर्क दिया है। काफ़ी अच्छा लगता है ये। रिवर्स साइड से भी देखिए फ्रेंड्स, काफ़ी नीट एंड क्लीन इसकी फिनिशिंग है। काफ़ी ज़्यादा अच्छा कुर्ता है ये। सिर्फ यहाँ नेक पर ही नहीं, पूरे ही कुर्ते पे इसी तरह का इन्होंने वर्क दिया है। मैं आपको दिखा रही हूँ, आप देख पा रहे हैं। देखिए पूरे एंड तक इन्होंने ऐसा ही वर्क दिया है और ज़्यादा ऐसा पतला वाला वर्क भी नहीं है, काफ़ी गाढ़ा गाढ़ा वर्क इन्होंने इस पे दिया है और काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। और कपड़े की क्वालिटी भी बहुत ज़्यादा अच्छी है, काफ़ी सॉफ्ट कपड़ा है, आपको चुभने वाला बिल्कुल भी नहीं है। और इस कुर्ते में पहनने के लिए हमें इस तरह का कॉटन का इनर मिलता है स्काई ब्लू कलर में ही।
इस तरह का इसका इनर है। इससे हम इसको पहले पहन के उसके बाद ऊपर से ये कुर्ता पहनना है। इसकी भी क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी है, काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट मटेरियल है, देख सकते हैं आप, चुभने वाला बिल्कुल भी नहीं है और काफ़ी अच्छी क्वालिटी आप देख सकते हैं। कुछ कुछ जो होते हैं ना वो पतले वाले होते हैं, लेकिन आप देख सकते हैं इसका मटेरियल कितना ज़्यादा गाढ़ा है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और फिनिशिंग भी बहुत ज़्यादा अच्छी है। और इस कुर्ते का भी वैसा ही काफ़ी ज़्यादा अच्छी मटेरियल क्वालिटी इन्होंने रखी है। मुझे तो लग ही नहीं रहा था कि meesho से इतना अच्छा कुर्ता मुझे रिसीव होगा। और ये chikankari शरारा पैंट मुझे इस kurta set के साथ रिसीव हुई थी। आप देख सकते हैं ओरिजिनल जॉर्जेट के फैब्रिक से ये पैंट बनाई है। और हाँ फ्रेंड्स, इसके, इस पैंट के बॉटम पे भी इन्होंने इसी तरह का सेम chikankari वर्क रखा है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, देख सकते हैं आप। ये देखिए ये chikankari वर्क और पैंट के अंदर इसी तरह की कॉटन की लाइनिंग दी है, काफ़ी अच्छी सॉफ्ट लाइनिंग है। आप देख पा रहे होंगे मैं कैसे इसे दबा रही हूँ और अच्छे से दब रही है, काफ़ी सॉफ्ट है। ये भी आपको पैंट चुभने वाले नहीं है। और इसका इलास्टिक, इलास्टिक की क्वालिटी भी बहुत ज़्यादा अच्छी है, ऐसा नहीं कि कहीं से धागे निकले हुए हैं और कुछ फटा टाइप, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। काफ़ी ज़्यादा अच्छी क्वालिटी है, आप इसे ज़रूर से ज़रूर परचेज़ कर सकते हैं। मैं इसके लिए आपको हंड्रेड परसेंट रेकमेंड करती हूँ। और इस कुर्ता के साथ ये दुपट्टा मुझे रिसीव हुआ था, देखिए प्योर शिफॉन का दुपट्टा है ये, इसकी क्वालिटी भी बहुत ज़्यादा अच्छी है, काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है। और इस दुपट्टे पे इस तरह की लेस लगाई है जो बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। टू मीटर का ये दुपट्टा है, ऐसा नहीं कम पड़ने वाला बिल्कुल भी नहीं, परफेक्ट इसकी लेंथ है। और ये ड्रेस भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। अगर आप इसे किसी और वेबसाइट पे परचेज़ करने जाएंगे तो आपको दो हज़ार रुपये तक देने ही होंगे, लेकिन मैंने meesho से इसे अंडर थाउजेंड रुपीज़ में इसे परचेज़ किया है। सो फ्रेंड्स, मैं आपसे ये कहना चाहती हूँ कि आप ज़रूर से ज़रूर इस kurta set को परचेज़ कीजिए। और इसकी जो ये पैंट है आप अदर कुर्ताज पे भी स्टाइल करके पहन सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा अच्छी पैंट है। और इसका फ्लेयर देखिए आप, कितना ज़्यादा इसका फ्लेयर है, जो ये बहुत ज़्यादा अच्छी है। और इसका वर्क भी पहनने पे ना बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है, वो आप ट्राई ऑन में देख ही पा रहे होंगे। और नेक्स्ट है फ्रेंड्स ये chikankari kurti है, जो इसे भी मैंने meesho से ही परचेज़ किए हैं। ये देख सकते हैं आप, इस तरह की इसकी स्लीव्स मुझे रिसीव हुए हैं। मैंने एक्चुअली फ़ोटो में देखा था तो इसकी फुल स्लीव्स थी, लेकिन मुझे रिसीव इस तरह की हुई, लेकिन अच्छी है, दिखता बहुत अच्छा है। तो उन्होंने स्लीव्स पे इस तरह का chikankari का वर्क किया है। और इसका भी फैब्रिक बहुत ज़्यादा अच्छा है, काफ़ी सॉफ्ट मटेरियल है, चुभने वाला बिल्कुल भी नहीं है। और इसकी स्लीव्स पे भी इसी तरह का chikankari का वर्क दिया है और इसका भी सेम उसी कुर्ती के जैसा नेक है। इस तरफ की स्लीव्स भी देखिए। इस कुर्ते पे सिर्फ यहाँ तक ही इतना वर्क बना है इन्होंने chikankari का, और बीच बीच में इस तरह का वर्क इन्होंने दिया है। आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा अच्छा है और काफ़ी अच्छा कपड़ा है। इसका फैब्रिक बहुत ज़्यादा अच्छा है, काफ़ी सॉफ्ट है, आप देख सकते हैं। और इसके साथ ये वाइट कलर का लाइनिंग मुझे रिसीव हुआ है। इसकी भी क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी है, काफ़ी सॉफ्ट है, पहनने के बाद चुभने वाला बिल्कुल भी नहीं है और काफ़ी अच्छा इसका कॉटन मटेरियल है। सो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का हाउल वीडियो। कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर से ज़रूर बताइए। और फ्रेंड्स, मेरे और भी हाउल वीडियोस आने वाले हैं, सो मेरे चैनल के साथ तो बने रहिए। वीडियो देखने के लिए thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.